मुझे पता था आप इसे ले आएंगे, ये कितना प्यारा है। rooh ने उस आदमी की तरह उसे अपनी गोद में बिठाते हुए कहा। rooh, इसे नीचे करो, क्या कर रही हो? नीचे करो इसे, जहर लगती हैं मुझे ये हरकतें। क्यों जहर लगती हैं? इतना प्यारा सा तो है। मैं इसे यहीं बिठाऊंगी अपने साथ, rooh ने उसके साथ खेलते हुए कहा। rooh, ये वहाँ जाएगा जहाँ बाकी लोगों के जानवर बैठते हैं। इसे इस तरह से अपनी गोद में बिठाना अलाउड नहीं है। ये वहाँ अकेले डर जाएगा ना, rooh ने मासूमियत से कहा। बेबी, ये डॉग है, ये नहीं डरेगा। डॉग बहुत बहादुर होते हैं। तुम बेफिक्र होकर इसे एयर होस्टेस के हवाले कर दो। yaram ने उसकी बात सुने बगैर पास खड़ी लड़की को इशारा किया, जो फ़ौरन उसके इशारे की तकमील करते हुए कुत्ता उसकी गोद से उठाकर ले गई। yaram ऐसे कैसे मुझसे पूछे बगैर ले गई? उसे बुलाएं वापस, rooh ज़िद्दी अंदाज में कहा। बेबी, अब क्या हम एक कुत्ते के लिए लड़ेंगे यहाँ पे? yaram ने उसे देखते हुए समझाने की कोशिश की। उसे बार बार कुत्ता मत कहें, वो मेरा शोना है, rooh ने मुंह बनाकर कहा। वाह बेबी, नाम भी रख लिया है इतना जल्दी, शोनू। yaram ने हंसते हुए कुत्ते का नाम दोहराया। yaram, आपने उस आदमी को कैसे बनाया शोनू के लिए? थोड़ी देर के बाद rooh सब कुछ भूल भुलाकर उससे पूछने लगी। पैसा सबको मना लेता है बेबी। yaram ने बस इतना ही कहा। yaram, आपको शोनू के लिए पैसे देने पड़े, मेरी वजह से आपके पैसे ज़ाया हो गए, किसी अहम काम में आ जाते। rooh उदासी से बोली। yaram के लिए rooh से ज़्यादा अहम और कुछ भी नहीं है, अपनी जान भी नहीं। yaram ने उसके हाथ अपने सीने पे रखते हुए कहा। फिर भी बहुत ज़्यादा पैसे लिए होंगे उसने। कितने पैसे लिए उसने? तीस हज़ार। तीस हज़ार? yaram, आपने इतने पैसे क्यों दिए उसे? उसे समझ कर रखा है बहुत अमीर हैं हम। एक बार मुझे मिल जाए जान से मार दूंगी उसे। एक छोटे से पपी की कीमत तीस हज़ार रुपये, हद हो गई। तीस हज़ार में तो महीने का राशन आ जाता है घर में। rooh ने परेशानी से कहा, जबकि yaram शुक्र मना रहा था कि उसे तीस हज़ार दरहम नहीं कहा। वो इस वक्त Dubai एयरपोर्ट पर थे। हिजर पहले ही उनका इंतज़ार कर रहा था। yaram, वो लोग अपने आप ही हमें शोना को वापस कर देंगे या हमें पूछना पड़ेगा? साढ़े ग्यारह घंटे के सफ़र में rooh ने अगर उससे कोई बात की थी तो वो उसके शोना के बारे में ही थी। वो अपने आप ही वापस दे देंगे। yaram ने उसका हाथ पकड़ा और अपने साथ ले जाते हुए कहा। yaram, शोनू कहाँ रहेगा? हमारे साथ हमारे रूम में या फिर दूसरे रूम में? उसके साथ चलते हुए पूछने लगी। वो हमारे कमरे में क्यों रहेगा और वो दूसरे कमरे में भी क्यों रहेगा? अब क्या हम उसे अलग से एक बेडरूम देंगे? yaram हैरानगी से पूछ रहा था। yaram, अब हम उससे यूं ही तो नहीं छोड़ सकते, जानवरों से प्यार करना चाहिए। और ऊपर से आपने इतने पैसे देकर खरीदा है उसको। उस आदमी ने तो हमें लूट लिया। अगर कभी ज़िंदगी में मेरे हाथ चढ़ गया ना तो आपके पैसे वापस ज़रूर निकलवाऊंगी। अच्छी लूट मार मचा रखी है इन लोगों ने। तीस हज़ार, किसी गरीब से पूछे तीस हज़ार की क्या अहमियत होती है। आपका भी अच्छा खासा नुकसान हो गया।
अब वो जहाज़ से नीचे उतरने लगे थे। rooh, मेरे पास बहुत पैसे हैं, तीस हज़ार दे देने से मैं गरीब नहीं हो जाऊंगा। हाँ, लेकिन तुम मेरा असासा हो, तुम्हें खो दिया तो गरीब हो जाऊंगा। वो मुस्कुराया था, जबकि उसकी बात पर rooh शर्माई थी। आप भी ना yaram, कहीं पर भी शुरू हो जाते हैं। rooh शर्माते हुए आगे बढ़ी, जबकि yaram ने वो कुत्ते वाली बास्केट पकड़ी और rooh के पीछे आया। इस सफ़र में सबसे ख़ास बात ये हुई थी कि rooh को डर नहीं लगा था। बस जहाज़ के परवाज़ भरते हुए वो yaram के सीने में मुंह छुपा गई थी। हिजर पहले से ही उनके इंतज़ार में था। rooh ने उसे हाथ हिलाकर अपनी तरफ मुतवज्जा किया। वो तेज़ी से आया और उसके हाथ हिजर पहले से ही उनके इंतज़ार में था। rooh ने उसे हाथ हिलाकर अपनी तरफ मुतवज्जा किया। वो तेज़ी से आया और उनके हाथ से सामान पकड़ने लगा। अरे नहीं हिजर भाई, मैं उठा लूँगी। आप बताएं कैसे हैं आप और आपके घर में सब ठीक है? rooh ने मुस्कुराते हुए पूछा, जबकि उसके बाद पे हिजर के साथ yaram के भी हाथ सुस्त हो गए थे। मेरे घर वाले? वो हैरानगी से बोला। हाँ हिजर, तुम्हारे घर वाले। yaram ने उसे आंख से इशारा किया। हाँ, मेरे घर वाले बिल्कुल ठीक ठाक, सब एकदम फिट हैं। हिजर ने उसका इशारा समझते हुए कहा। डोंट टेल मी, अब इस लड़की के लिए हमें घर वाले भी पैदा करने होंगे। हिजर ने चलते हुए yaram के कान में कहा। अगर ज़रूरत पड़ी तो हाँ ज़रूर। yaram एक आंख दबाते हुए मुस्कुराया। वाह, इस लड़की ने तो तुम्हें हंसना भी सिखा दिया। हिजर को खुशी हुई थी। लोगों से मांगना भी सिखा दिया है। yaram ने कुत्ते वाली टोकरी की तरफ इशारा किया तो हिजर भी मुस्कुराया। सच कहते हैं, इस दुनिया में औरत से ज़्यादा चालाक और कोई नहीं। हिजर उसके साथ चलते हुए बोला। सच ही कहते होंगे, लेकिन मेरी rooh तो बहुत मासूम है। yaram के लहजे में मोहब्बत ही मोहब्बत थी। अल्लाह तुम्हें खुशियाँ नसीब करे और तुम हमेशा ऐसे ही रहो, खुश और मुतमईन। हिजर ने मुस्कुराते हुए उसके कंधे पर हाथ रखा था। इस खुशगवार तब्दीली से उसे भी बहुत खुशी हुई थी। rooh और शोनू को घर छोड़ने के बाद वो अपने ऑफिस आया था हिजर के साथ, और आते ही पहला थप्पड़ शारिफ के मुंह पे मारा था। ऑफिस का एक एक कोना चमका देने के बाद भी यहाँ पर बहुत गंद था yaram के हिसाब से। आधा घंटा है तुम्हारे पास, मुझे एक भी कोने में ज़रा सी भी धूल मट्टी नज़र आई तो तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा। yaram ने जाने से पहले उसे सिर्फ सफाई का काम सौंपा था और अब ऑफिस की हालत देखकर yaram को ये अपनी गलती लग रही थी। हाय, कितने ज़ोर से मारा जालिम ने। मुझे तो लगा था कि तुम Devil सर का बायां बाजू हो और तुम क्या निकले, ऑफिस के पियोन। मासूमा ने अदा से कहते हुए कहकहा लगाया। अरे ये सब कुछ तो यहाँ का कोई भी आदमी कर सकता है। मैं तो ये सब कुछ इसलिए कर रहा हूँ ताकि किसी को बता सकूँ कि शादी के बाद एक बहुत अच्छा हस्बैंड साबित हो सकता हूँ। शारिफ ने मुस्कुराते हुए उससे आंख मारी। हाँ, तुम आशिक ही बनो, शौहर बनना तुम्हारे बस में नहीं। मासूमा ने फिर से तंज किया। वैसे भी आजकल के लड़के सिर्फ आशिकी ही कर सकते हैं। वो कहकर जाने लगी जब शारिफ ने उसका हाथ पकड़ लिया। वही तो कह रहा हूँ, आशिकी तो सब कर लेते हैं, हम कुछ नया करेंगे, चलो शादी करते हैं। शारम को पता तक नहीं था कि शारिफ इस रिलेशनशिप में काफ़ी हद तक आगे बढ़ चुका है। यहाँ तक कि शारिफ शारम से अपनी शादी के बारे में बात करना चाहता था, लेकिन मासूमा थी जिसका कहना था वो सिर्फ दोस्त हैं, इससे बढ़कर और कुछ नहीं। देखो शारिफ, मैं तुम्हें पहले बहुत बार बता चुकी हूँ, मैं यहाँ अपने बाबा की मौत का बदला लेने आई हूँ, शादी ब्याह करने नहीं। इसलिए बार बार एक ही बात करके मुझे एम्बेरस मत करो। उसके बात सुनकर शारिफ उदास हो गया और उसकी उदासी मासूमा को भी अच्छी न लगी थी। देखो शारिफ, मैं तुम्हारी फीलिंग्स की कदर करती हूँ, लेकिन फ़िलहाल मेरा मकसद कुछ और है। Try to understand. वो उसके हाथ से अपना हाथ निकालती वहाँ से चली गई। इसका मतलब है मुझे Devil से जल्द से जल्द बात करनी होगी। वो शारिफ ही क्या जिसे आसानी से समझ आ जाए। हाँ बोलो, क्या खबर है? इंस्पेक्टर सारिम अपने घर में बैठा फ़ोन पर बात कर रहा था। एहतियातन वो घर से बाहर निकल आया था जहाँ उसकी बेटी बाहर खेल रही थी। उसे ही खबर दे दो, मुझे क्या मिलेगा? डार्लिंग, तुम चाहती क्या हो? जो चाहोगी वो मिलेगा मेरी जान। वो आवाज़ काफ़ी कम रख रहा था कि उसकी बेटी तक ना पहुँचे। इतना धीरे क्यों बोल रहे हो, ऊंची आवाज़ से बोलो ना। वो एक अदा से बोली थी। डार्लिंग, मैं काम कर रहा हूँ ना, तुम बोलो ना मेरी जान, क्या हुआ है? वो इल्तिजा कर रहा था जबकि सारा ध्यान अंदर था। अगर उर्वा सुन लेती तो अच्छा खासा हंगामा होता। पहले कहो you love me. वो शायद उसकी बेबसी को एंजॉय कर रही थी। Of course I love you. तुम्हारे लिए इतना कुछ सोच रहा हूँ मैं। मैंने फैसला कर लिया है, ये Devil का केस हल होते ही मैं तुमसे शादी करूँगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरी बहुत सारी मदद करनी होगी। उसके लहजे में सिर्फ सच्चाई थी जिस पर मासूमा दिलो जान से ईमान ले आई थी। मुझे तुम पर पूरा यकीन है सारिम, और मैं तुम्हारी पूरी मदद करूँगी। अच्छा सुनो मेरी बात, खबर ये है कि विक्रम दादा इंडिया से मंडे को Dubai आ रहा है। Devil ने उसे यहाँ बुलाया है, कोई राशिद केस के सिलसिले में। वो लोग कोर्ट में बात करते हैं, इसलिए मुझे ज़्यादा समझ नहीं। मासूमा ने उलझते हुए कहा, क्योंकि वो राशिद केस के बारे में कुछ नहीं जानती थी। क्या मतलब है तुम्हारा Devil वापस आ गया है Dubai? सारिम परेशान हुआ था। हाँ, Devil सर आज ही वापस आए हैं। देखो मासूमा, उसकी नज़र से बचकर रहना, वो तुम्हें देखकर ही सब जान लेगा। वो बहुत चालाक है, चील की नज़र रखता है, तुम्हें होशियार रहना होगा। अब तुम जाओ उन लोगों के पास, मैं फ़ोन रखता हूँ। उसे सामने से उर्वा को आते हुए देखकर कहा, देख रही हूँ मैं आपको, आजकल ऑफिस का काम घर पे उठा लाते हैं, हम दोनों की तो परवाह ही नहीं है आपको। वो रूठे हुए अंदाज से बोली तो सारिम मुस्कुराया। तो क्या करूँ जाने मन, तुम्हें देखे बिना मेरा गुजारा ही नहीं, इसीलिए तो ऑफिस से जल्दी आ जाता हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त तुम दोनों नहीं बल्कि तीनों के साथ गुजार सकूँ। उसने मोहब्बत से उर्वा के भरे हुए वजूद को देखा, जहाँ से दो महीनों के बाद उसका दूसरा बच्चा इस दुनिया में आने वाला था। मैंने सब कुछ हैंडल कर लिया है, लेकिन मुझे ये लड़की मासूमा कुछ चालाक लगती है। मुझे लग रहा है ये बीच में कोई गड़बड़ कर रही है हमसे छुप कर। हिजर ने उसे काम की तफसील बताते हुए मासूमा के बारे में बताया, जबकि उसकी बात सुनने के बाद शारिफ का चेहरा गुस्से से सुर्ख होने लगा था। क्यों भाई, मासूमा पे शक क्यों है? मुझ पर नहीं है? कल ये कह देना कि मैं भी गद्दारी कर रहा हूँ Devil के साथ। शार्फ तो भड़क ही उठा था। शार्फ आराम से, वो बात कर रहा है ना। yaram को उसका इस तरह से बीच में बोलना बिल्कुल पसंद न आया था। ये मासूमा पर झूठा इल्ज़ाम लगा रहा है। जिस दिन से वो यहाँ आई है ऐसी ही बकवास किए जा रहा है। आखिर मसला क्या है इसे, मुझे समझ नहीं आता। हर बात में कहीं ना कहीं इसने मासूमा का जिक्र करना ज़रूरी होता है। शारिफ गुस्से से हिजर की तरफ देखते हुए बोला। देखो शार्फ, बेकार में मेरे साथ बहस मत करो, वो भी उस लड़की के लिए। हिजर को भी अच्छा खासा गुस्सा आ गया। बस बहुत हो गया, क्या पागलों की तरह एक दूसरे से लड़ रहे हो? तुम लोग आराम से बैठ जाओ। yaram के गुस्से से कहने पर दोनों बैठ गए। आज के बाद किसी तीसरे की वजह से मैंने तुम दोनों को लड़ते हुए देखा तो याद रखना मैं भूल जाऊंगा कि तुम दोनों मेरे लिए क्या हो। और वो लैला कहाँ है? छोड़ तो नहीं गई हमें? Devil ने कहा। क्यों, तुम उसे मिस कर रहे हो? हिजर ने शरारतन कहा था। नहीं, अगर छोड़कर चली गई है तो दूसरी हैकर ढूंढने में वक्त लगेगा, खासी एनर्जी वेस्ट होगी और ऊपर से पार्टी भी तो करनी होगी बला टलने की खुशी में। yaram बिल्कुल सीरियस अंदाज में बोला था, जबकि उसकी बात मुकम्मल होने के बाद हिजर और शारफ का कहकहा बेहासा था, क्योंकि बाहर से टक टक की आवाज़ आना शुरू हो चुकी थी और ये आवाज़ लैला की हाई हील्स की थी, यानी कि हमारे नसीब में पार्टीज नहीं लिखी। खैर, मजाक का वक्त ख़त्म हो चुका है, जाओ अपने काम पर लग जाओ। yaram ने फ़ोन निकालते हुए कहा और rooh का नंबर डायल करने लगा। विक्रम दादा की खातिर तवाज़ा में कोई कमी ना रहे, उसे चाहते हुए शार्फ और हिजर से कहा था। yaram रात को घर आया तो देखा rooh सो रही है। वो सफ़र से काफ़ी ज़्यादा थक चुकी थी। वो उसे जगाए बगैर ही उसके करीब आया, लेकिन अपने बेड पे शोनू को देखकर झटका। अब क्या एक कुत्ता डॉन के बेड पे सोएगा? उसका दिल चाहा एक गोली मार के अभी ये किस्सा ही तमाम कर दे, लेकिन फ़िलहाल ये उसके बस में नहीं था। उसे गर्दन से कुत्ते का पट्टा पकड़ा और ऊपर की तरफ लटका लिया। कुत्ता उसकी तरफ लपक कर नीचे उतरने की कोशिश कर रहा था, साथ में दबी दबी चीखें भी निकल रही थीं, जिसकी वजह से rooh मैडम की आंख खुल गई। rooh, ये कुत्ता मेरे बेड पे क्या कर रहा है? सख्ती से बोला, जबकि हाथ अभी तक हवा में लटक रहा था कुत्ते समेत। ये कुत्ता नहीं है, इसका नाम शोनू है।
rooh ने याद दिलाते हुए जल्दी से लपक कर कुत्ते को पकड़ना चाहा, जबकि yaram ने फेंकने वाले अंदाज में कुत्ते को उसकी गोद में डाला। मेरा प्यारा सोनू, चोट तो नहीं लगी? rooh सोनू को टिटोलते हुए बोली। नहीं लगी उसे चोट, वो चिल्लाया था। rooh, अभी के अभी इस कुत्ते को निकालो मेरे कमरे से बाहर। ठीक है, जा रहे हैं हम, rooh ने उठते हुए कहा, जब yaram ने उसका हाथ पकड़ लिया। rooh, तुम कहाँ जा रही हो? दूसरे कमरे में जा रही हूँ, और कहाँ जा रही हूँ? मतलब अब तुम इस कुत्ते के लिए कमरा छोड़ दोगी? yaram को अब उस पर गुस्सा आने लगा था। तो उसे अकेले दूसरे कमरे में डर लगेगा ना? rooh ने मुंह बनाकर कहा। rooh, ये एक कुत्ता है और इसे बाहर निकलते हुए डर नहीं लगेगा। इसे बाहर करो इस कमरे से, और खबरदार जो तुम इस कमरे से बाहर निकल गई, टांगे तोड़ दूंगा तुम्हारी। फिलहाल उसे सोनू से ज़्यादा rooh पे गुस्सा आ रहा था, जो एक कुत्ते के लिए उसे छोड़कर जा रही थी। बाहर करो इसे, बल्कि मैं खुद करता हूँ। ये कहते ही yaram आगे बढ़ा और उसका पट्टा पकड़कर कमरे से बाहर कर दिया। rooh भी उठकर बाहर जाने लगी। rooh, तुम्हें मेरी बात एक बार में समझ नहीं आई? कुछ ज़्यादा ही सर चढ़ा लिया है मैंने तुम्हें। अब उसे सचमुच में उस पर गुस्सा आ गया था। yaram, मैं तो आपके लिए खाना लाने जा रही हूँ। rooh उसे गुस्से में देखकर वाकई घबरा गई थी। शुक्र है सोनू के अलावा शोहर का भी ख्याल आया। वो चिल्लाते हुए बोला। तुमने खाना क्यों बनाया? हम बाहर चलकर कुछ खा लेते, इतनी थकावट होती है सफ़र से। yaram समझ चुका था कि वो उसके गुस्से की वजह से इतनी कम आवाज़ में बात कर रही है। आज वो बिल्कुल उसी दिन की तरह से बात कर रही थी जब yaram ने पहली बार उसे थप्पड़ मारे थे। जहाज़ क्या मैं अपने सर पर उठा के लाई थी जो थक गई होंगी? वो फ़ौरन ही अपने पुराने लहजे में बोली। उसका ये प्यारा सा अंदाज़ yaram की जान था। अब वो पहले दिन की तरह एक दबू सी महरूमियों का शिकार एक डरी सहमी लड़की नहीं थी। बाकी लोगों से वो आज भी उसी तरह से घबराती थी, लेकिन अब yaram का उसे कोई डर नहीं था। वो जानती थी ये शख्स उससे दीवानों की तरह मोहब्बत करता है, उसके लिए किसी भी हद तक जा सकता है। उसे यकीन था ये शख्स उससे कभी खुद से दूर नहीं होने देगा। यही वजह थी कि वो उससे नहीं डरती थी, जबकि उसे सिर्फ उसी से डरना चाहिए था। तुम्हारे इस कुत्ते ने क्या खाया? yaram ने खाना खाते हुए पूछा। अब yaram माने ना माने, rooh के लिए वो इस घर का हिस्सा था। मैंने इसको सेब खिलाया था और थोड़ा खाना भी। rooh, तुमने कुत्ते को सेब खिलाया? yaram के लिए आज के दिन का दूसरा झटका था। पहला झटका उसे अपना ऑफिस देखकर लगा था, जिसका निशान अब तक yaram के मुंह पर मौजूद था, और दूसरा झटका rooh ने एक ऑस्ट्रेलियन कुत्ते को सेब खिलाए थे। लेकिन इस बात से yaram के गाल के डिम्पल नुमाया हुए थे। अच्छा है इस कुत्ते से जल्दी जान छूट जाएगी। क्यों yaram, कुत्ते को सेब नहीं खिलाने चाहिए? rooh ने फिक्रमंदी से पूछा।
नहीं rooh, ये ऑस्ट्रेलियन कुत्ता है और इसकी अलग खुराक है। मैं बिल्डिंग के सर्वेंट्स को कहूँगा वो तुम्हें ला देगा। और अगर आप भूल गए तो मैं खुद आंटी से कहूँगी, ये जो हमारी पड़ोस में नहीं होती, वो कहती थी कुछ भी हो मुझे बताना। आप ऐसा करें पैसे मुझे दे दें और सिर्फ शोनू के खुराक की चीज़ें नहीं, हमारे लिए भी कुछ ताज़ा सब्जियां मंगवानी है। rooh ने कहा तो yaram ने उसे अपने वॉलेट से पैसे धर्म की सूरत में निकाल कर दिए। ये कितने पैसे हैं? rooh ने नोटों को देखते हुए पूछा। ये पाँच सौ दिरहम है, yaram ने बताया। yaram, सिर्फ पाँच सौ रुपये से क्या आएगा? rooh ने अजीब से अंदाज से पूछा। rooh मेरी जान, लोग इससे पूरे महीने की चीज़ें ले आते हैं, मगर तुम और रख लो। yaram ने हंसते हुए अपना वॉलेट निकाला और पाँच सौ दिरहम निकाल कर दिए। इनमें तो आ जाएगा ना? yaram ने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। हाँ शायद। rooh को अब भी यकीन नहीं था कि हज़ार रुपए में उनके ज़रूरत की सारी चीज़ें आ जाएंगी। ये मुमकिन नहीं है सारे, मैं ये नहीं कर सकती। लैला को Devil ने अपने घर आने से मना किया हुआ है और अगर लैला वहाँ नहीं जाएगी तो मैं कैसे जा सकती हूँ? मुझे तो वो सब वैसे भी किसी खाते में नहीं लेते। यहाँ पर भी सिर्फ शारिफ की वजह से टिकी हुई हूँ, वरना उन लोगों को मुझे अपने साथ रखने का कोई इरादा नहीं है। यहाँ तक कि मेरे सामने कोई बात नहीं करते और ना ही मुझे करने को कोई काम दिया है। वो हिजर तो हर वक्त Devil के कान भरता रहता है मेरे खिलाफ। I am sorry, मैं ये नहीं कर पाऊंगी। ट्राई तो करो मासूमा, यार तुम मेरे लिए इतना नहीं कर सकती। और यहाँ मैं इस केस के बाद अपनी सारी फैमिली छोड़ने को तैयार हूँ तुम्हारे लिए। याद रखना मासूमा, अगर आज तुमने मेरा काम नहीं किया तो आइंदा मैं तुमसे कभी बात नहीं करूँगा। सारिम का लहजा अब जज्बात से आरी था। लेकिन सारिम मेरी बात समझने की कोशिश करो, मैं उसे नहीं ला सकती बाहर। मासूमा उदासी से समझाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो कुछ भी सुनने को तैयार ना था। तो मैं ये समझूं कि हम आखिरी बार बात कर रहे हैं मासूमा? सारिम ने उसकी दुखती रग पर हाथ रखते हुए कहा। मैं कोशिश करूंगी, मासूमा ने हार मानते हुए कहा था। मुझे यकीन है तुम ये कर लोगी। सारिम फ़ोन बंद करके दिल खोल कर हंसा था। उसे यकीन था कि मासूमा उसका काम ज़रूर करेगी। वो Devil के घर नहीं जा सकता था क्योंकि सवाल उसकी छोटी सी मासूम बच्ची का था जिससे वो बेइंतहा मोहब्बत करता था। Devil ने कहा था कि अगर सारिम उसकी फैमिली तक जाएगा तो वो भी पीछे नहीं हटेगा, वरना किसी की फैमिली तक जाना Devil के असूलों के ख़िलाफ़ था। yaram पिछले पाँच मिनट से दरवाजे पे खड़ा rooh का इंतज़ार कर रहा था। जब तक rooh उसके माथे पर अपनी मासूम मोहब्बत का बोसा ना दे दे, yaram का दिन नहीं गुजरता था। जबकि rooh अभी तक अपने शोनू को खाना खिलाने में मसरूफ़ थी। rooh जल्दी करो, मुझे जाना है। yaram ने दांत पीस कर आवाज़ दी। जी एक मिनट में हाथ धोकर आई। तो rooh जल्दी से बेडरूम में जाने लगी और अगले एक मिनट में हाथ धोकर आई, जिनसे वो बड़े प्यार से अपने शोनू की पीठ सहला रही थी। फिर रोज़ की तरह yaram ने झुककर उससे अपना हक वसूल किया। rooh उस कुत्ते के साथ ना चहकी रहा करो हर वक्त। rooh बिना दरवाज़ा बंद किए वापस सोनू की तरफ जाने लगी तो yaram टोके बिना ना रह सका।
यारम, उसे आए हुए अभी सिर्फ एक दिन हुआ है और आप इस तरह से कह रहे हैं। रात को भी आपने उस मासूम के साथ कितना बुरा सलूक किया। अगर आपने दोबारा उसके साथ ऐसा किया तो मैं आपसे बिल्कुल बात नहीं करूँगी। रूह ने मुंह बनाकर धमकी दी जो yaram को बिल्कुल पसंद ना आई।
उस दो टके के कुत्ते के लिए तुम मुझसे बात नहीं करोगी?
yaram को अच्छा खासा गुस्सा आया था इस बात पर। वो कुत्ता नहीं है, मेरा शोनू है। वो फिर से मुंह बनाकर बोली।
और तुम मेरी हो।
yaram ने उसके फूले हुए गाल को देखते हुए कहा, नहीं हूँ मैं आपकी और ना ही मुझे आपकी बनना है। वो लाड से बोली थी। गाल अब भी फूले हुए थे, लेकिन अगले ही लम्हे rooh के बाल yaram के हाथ में थे।
क्या कहा तुमने? मेरी नहीं हो तुम? हिम्मत कैसे हुई ऐसा बोलने की? हाँ मेरी हो तुम। तुम होती कौन हो मेरी ना होने वाली? तुम मेरी हो और आखिरी सांस तक मेरी रहोगी।
yaram का गुस्सा हद से बढ़ चुका था। yaram क्या कर रहे हैं आप? बाल छोड़े मेरे। दर्द की शिद्दत से rooh की आंखों से आंसू निकलने लगे।
किसकी हो तुम?
yaram का इरादा सारे हिसाब बेबाक करने का था। आपकी हूँ, छोड़े। rooh बामुश्किल बोल पाई थी।
शाबाश, आइंदा ऐसा मत बोलना। बहुत प्यार करता हूँ तुमसे।
उसका चेहरा अपने हाथों में लेते हुए उसका माथा चूमकर कहा और बाहर निकल गया।
क्या क्या चाहिए मुझे बता दो, मैं ला देता हूँ। या तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें सब कुछ ले देता हूँ।
शारिफ ने ऑफर करते हुए कहा जब वो लैला से शॉपिंग की बात कर रही थी। हाँ तुम इसी के साथ चली जाओ, मेरा कहीं जाने का कोई प्लान नहीं है। मेरा मूड बहुत ख़राब है। लैला ने नखरे दिखाते हुए कहा। लैला, इसे फैशन के बारे में क्या पता? मैं आजकल की कुछ चीज़ें लेना चाहती हूँ। अब तुमसे बेहतर फैशन को कौन फॉलो करता है? मासूमा ने उसे अहमियत देते हुए कहा जिस पर वो इतराई थी। हाँ ठीक कहती हो तुम, फैशन को मुझसे बेहतर कौन जानता है। ठीक है मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ, वो एहसान करने वाले अंदाज में बोली, जबकि शारिफ ने मुंह लटकाया था। यार वो मासूमा को शॉपिंग करनी है, आज कोई ख़ास काम नहीं है तो क्या मैं और वो शॉपिंग पर जाएं? हॉस्पिटल वाले दिन के बाद वो कम ही yaram से मुखातिब होती थी। आज काफ़ी दिनों के बाद वो उसके ऑफिस में भी आई थी।
उसके लिए काम नहीं है लेकिन तुम्हारे लिए है।
yaram ने बात ख़त्म करते हुए कहा, हम जल्दी आ जाएंगे, मैं अपने सारे काम ख़त्म कर चुकी हूँ। बस जस्टिस अहमद के बेटे का अकाउंट हैक करना रह गया है, वो मैं वापस आके करूँगी। मुझे रिफ़्रेशमेंट भी चाहिए। लैला ने कहा तो yaram ने उसे जाने की इजाज़त दी थी।
ठीक है, लेकिन मुझे अहमद के बेटे का अकाउंट जल्द अज जल्द चाहिए।
yaram ने उसे देखते हुए कहा तो उससे गर्दन हाँ में हिलाई। मैं आते ही काम शुरू कर दूंगी।
ये काम जस्टिस अहमद के बेटे ने नहीं किया, उसने अपने आप पर इल्ज़ाम लिया है ताकि उसका दोस्त बच सके।
खिज़र ने कंप्यूटर पर देखते हुए शारिफ को बताया, जो कब से कभी उसे और कभी स्क्रीन को घूर रहा था।
तुम खुद को बहुत स्मार्ट समझते हो ना?
वो जो कब से ज़रूरी काम देख रहा था, शारिफ की बात पर उसे देखने लगा। यकीनन वो कल वाली बहस अभी तक भूला नहीं था।
नहीं, मैं अपने आप को स्मार्ट नहीं समझता बल्कि स्मार्ट हूँ।
खिज़र ने तेवरी चढ़ाकर कहा।
और नज़रें फिर से कंप्यूटर पर जमा ली।
अगर इतने ही स्मार्ट हो तो बताओ, एक दीवार को एक मज़दूर दस दिन में बनाता है, उसी दीवार को दस मज़दूर कितने दिन में बनाएंगे?
उसके बेफजूल और काम से हटकर सवाल पर हिजर ने उसको घूर कर देखा था। फिर भी अपनी स्मार्टनेस बताने के लिए उसे इस सवाल का जवाब तो देना ही था।
एक दिन में।
हिजर ने जवाब दिया और एक बार फिर से कंप्यूटर स्क्रीन पर देखने लगा।
इंतहाई बेवकूफ़ इंसान हो तुम। अगर वो दीवार पहले से ही बनी हुई है तो दस मज़दूर उसे वापस बनाएंगे ही क्यों?
शार्फ उसे ज़ुबान दिखाता बाहर निकल गया था, जबकि हिजर गर्दन नफ़े में हिलाता एक बार फिर से अपने काम में मसरूफ़ हो गया। हिजर अक्सर शारिफ की बचकाना बातों को ऐसे ही नज़रअंदाज कर देता था, लेकिन शारिफ बदला ज़रूर लेता था उससे। हिजर के लिए यही सब लोग उसकी फैमिली थे। yaram, शार्फ, लैला, हाँ लैला, जिससे वो बहुत प्यार करता था। लैला, क्यों ना हम उसे भी अपने साथ ले चलें, मासूमा ने गाड़ी में बैठते हुए कहा। किसे? लैला ने सोचा शायद वो शारिफ का नाम लेगी। अरे वो Devil सर की बीवी को और किसे? आखिर उससे भी तो पता चले कि तुम उससे बेहतर हो। मेरा मतलब है वो अपने आप को शायद दुनिया की सबसे हसीन लड़की समझ रही होगी, क्योंकि डॉन ने उससे शादी कर ली, जबकि इस बात में तो कोई शक नहीं कि वो तुमसे ज़्यादा हसीन नहीं है। क्या प्लान कर रही हो तुम? हाँ, तुम्हें क्या लगता है? मुझे समझ नहीं रही। हम्म, क्या समझती हो तुम मुझे? लैला ने उसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहा, जहाँ एक रंग आ रहा था दूसरा जा रहा था। तुम मुझे जलील करवाना चाहती हो उस लड़की के सामने, ताकि बार बार वो मुझे ये कहे कि Devil उसका है और मैं उस लड़की से चलूं। लैला ने कहा तो मासूमा के उड़े रंगत यकदम ही लौट आई। शुक्र है वो नहीं समझी थी कि मासूमा आखिर क्या कर रही थी। हरगिज़ नहीं, मैं बस उस लड़की पर यह ज़ाहिर करना चाहती हूँ कि वो Devil सर के लायक नहीं है। Devil सर का जोड़ तुमसे बनता है। मेरा मतलब है वो खुद कितने हसीन हैं, उनकी जोड़ी तुम्हारे साथ अच्छी लगती है, उस rooh के साथ नहीं। मेरा ख्याल है हमें उस लड़की को इस बात का एहसास दिलाना चाहिए। वैसे ख्याल बुरा नहीं है। लैला ने उसकी बात काटते हुए कहा तो वो मुस्कुराई। Devil सर से तो इजाज़त लेनी पड़ेगी। मासूमा ने कहा। नहीं, उसे मैं संभाल लूँगी, पहले हम इसे संभालते हैं। लैला ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए कहा, जबकि मासूमा अब चोरी चोरी सारिम को मैसेज करने में मसरूफ़ हो चुकी थी।
क्या कर रहा है मेरा बच्चा?
yaram ने अपने काम निपटाकर उससे फ़ोन किया था। शोनू के साथ नहीं हूँ, अंदर हूँ मैं। वो बाहर सोफे पर बैठा टीवी देख रहा है। rooh ने जवाब दिया, जबकि आवाज़ बहुत ही कम थी। शायद वो अभी तक सुबह वाले रवैये से डरी हुई थी।
कुत्ता टीवी देख रहा है, वो भी सोफे पे बैठकर। हमारे घर का कुत्ता भी नवाब है।
yaram ने आ भर कर कहा। यकीनन वो उससे नाराज़ थी। सुबह जो कुछ भी हुआ उसके बाद उसका नाराज़ होना बनता था। yaram खुद भी नहीं जानता था बेख्तियारी में वो क्या कर गया था।
अच्छा, आज खाना मत बनाना, हम बाहर डिनर करेंगे।
यारम ने उसका मूड ठीक करने के लिए कहा। ठीक है। वो थोड़ी सी आवाज़ में मिलाई। वो जब भी उसे अपने करीब करने के बारे में सोचता है, अपने साथ रखने के बारे में सोचता है, ना जाने क्यों rooh उससे डर जाती है। वो तो बस उससे अपनी मोहब्बत दिखा रहा था। वो तो बस उसे ये बताना चाहता था कि वो उसके लिए कितनी अहमियत रखती है। उसे तो खुद भी पता नहीं चला कि कब वो उस पर इतनी सख्ती कर गया।
अच्छा, रेड ड्रेस पहनना, मैं जल्दी आ जाऊंगा। डिनर करने के बाद हम लॉन्ग ड्राइव पर चलेंगे।
ठीक है। इस बार आवाज़ थोड़ी सी ज़्यादा थी।
नाराज़ हो मुझसे?
इस बार यारम की आवाज़ भी काफ़ी कम थी। नहीं, आप नाराज़ हैं? rooh ने सवाल किया।
ऐसा कभी मुमकिन है?
वो उल्टा उसी से पूछने लगा।
अगर जिस्म से rooh निकल जाए ना rooh, तो जिस्म बेजान हो जाता है। अगर मैं तुमसे रूठ गया तो मैं बेजान हो जाऊंगा, और मैं जानता हूँ तुम मुझे कभी भी जान नहीं होने दोगी। तैयार रहना।
वो कहकर फ़ोन बंद करने लगा जब rooh फिर से बोली, क्या शोनू भी हमारे साथ जाएगा?
ये romantic डेट है मेरी जान, हम शोनू को अगली बार साथ ले चलेंगे।
इससे पहले कि rooh कुछ और कहती, यारम फ़ोन बंद कर चुका था।
अब मेरे romance में भी टांग अड़ाएगा ये कुत्ता।
यारम ने चलकर सोचा। कल विक्रम दादा ने आना था, उसके बाद वो जानता था वो कितना मसरूफ़ रहेगा। वो अभी फ़ोन रख के बाहर आई थी जब दरवाज़ा बजा। पड़ोस की आंटी होंगी, rooh सोचते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ी, लेकिन दरवाज़ा खोलकर देखा लैला और मासूमा खड़ी थी। यारम के डांटने के बावजूद भी पूछकर दरवाज़ा खोलने की आदत से अभी नहीं पड़ी थी। हम शॉपिंग पर जा रहे थे, सोचा तुम्हें भी अपने साथ ले चलें। बोर हो जाती होगी सारा दिन यहाँ रहते रहते, चलो हम एंजॉय करेंगे। मासूमा ने उसे मुस्कुरा कर कहा, जबकि लैला ने उसे देखने की भी सहमत न की। मेरे पास तो ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद है, मैं क्या शॉपिंग करूँगी? हाँ, सोनू के लिए कुछ खाने पीने की चीज़ें लेनी थी। उसने अपने पीछे कुत्ते की तरफ इशारा करते हुए कहा, जो बड़ी मासूमियत से सोफे पर लेटा टीवी पर नजर जमाए देख रहा था। ये कुत्ता किसका है?
Devil को तो कुत्तों से नफरत है, तुम्हें अंदाज़ा भी है? अगर उसने इस कुत्ते को यहाँ पर देख लिया तो इसका और तुम्हारा क्या हाल करेगा?
लैला ने कुत्ते की तरफ देखते हुए उसे डराना चाहा। क्या हाल करेंगे, उन्होंने ही तो लेकर दिया है। rooh ने उसके सर पर धमाका किया।
क्या मतलब है तुम्हारा? ये कुत्ता Devil लेके आया है? ये हो ही नहीं सकता, उसे कुत्तों से नफरत है। वो कभी ज़िंदगी में ऐसे जानवर को अपने घर में नहीं घुसने देगा।
लैला अभी भी शौक में थी।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ये कुत्ता उन्होंने खुद मुझे खरीद कर दिया है, वो भी आइसलैंड से।
उसे लैला की बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी, इसे तफसील बताने लगी, लेकिन तफसील सुनने का बिल्कुल टाइम नहीं था, क्योंकि मासूमा को कब से सारम के मैसेजेस आ रहे थे कि वो शॉपिंग मॉल पहुंच चुका है।
बस ये सारी बातें हम बाद में कर लेंगे, तुम डॉगी ले चलो, बाहर चलते हैं।
मासूमा ने जल्दी से कहा। लेकिन मैंने यारम से नहीं पूछा।
हम सर को रास्ते में बता देंगे, बस तुम जल्दी चलो।
अगर ये दोनों yaram के साथ काम करने वाली जगह पर ना होती तो वो कभी उनके साथ नहीं जाती, लेकिन ये yaram के साथ काम करती हैं तो यकीनन वो उससे बता कर यहाँ आई होंगी उसे लेने। यही सोचते हुए उससे अबाया पहना, yaram के दिए हुए पैसे उठाए और सोनू की रस्सी पकड़कर चल दी।